दुनिया के आगे सबसे ताकतवर कहे जाने वाला देश चाइना कोरोना वायरस के आगे बेबस दिखाई दे रहा है। अब तक चाइना में इस वायरस की वजह से पाँच सौ के करीब लोगों की मौत और पच्चीस हज़ार से ज़्यादा इससे इन्फेक्टेड हैं। पेशेंट्स के बढ़ते नंबर को देखते हुए चाइना ने सिर्फ दस दिन के अंदर एक हॉस्पिटल खड़ा कर दिया है। ये बहुत ही हैरान कर देने वाली न्यूज़ इसलिए है क्योंकि भारत जैसे देश में ऐसे बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए फाइल एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में भी मूव नहीं करती। चाइना के इस कदम से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चाइना कोरोना वायरस की महामारी से कितनी बुरी तरह से पीड़ित है और इस वायरस के दिन भर हजारों पॉजिटिव केस और सामने आ रहे हैं। आज की वीडियो में मैं शेयर करूंगी, पहला, इतने बड़े हॉस्पिटल की ज़रूरत क्यों महसूस हुई, दूसरा, हैरान कर देने वाले हॉस्पिटल से जुड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स, तीसरा, क्या भारत तैयार है ऐसी आपदा से निपटने के लिए। उससे पहले जल्दी से इस हॉस्पिटल की एक टाइम लैप्स वीडियो देख लेते हैं, कैसे hundreds of machines, human power and management के कॉम्बिनेशन ने इस इम्पॉसिबल लगने वाले टास्क को रैपिड मोड में ख़त्म किया। भारत में ऐसा हॉस्पिटल बनाने के लिए दो से तीन साल तक का समय लगता है और खासकर जब देश कोरोना वायरस जैसी कैलेमिटी को फेस कर रहा हो तो ऐसा हुनर और हौसला पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल है। चाइना ने ये पहली बार नहीं किया है। दो हज़ार दो दो हज़ार तीन में फैलने वाले सार्स से लड़ने के लिए भी ऐसे ही मेक शिफ्ट इमरजेंसी हॉस्पिटल सात दिन में कंप्लीट किया था। अब जान लेते हैं इस हॉस्पिटल से रिलेटेड कुछ important details. Chinese state media ने इस हॉस्पिटल को बनाने वाले पचपन सौ से ज़्यादा लेबरर्स को क्रेडिट दिया है, जिन्होंने बिना छुट्टी लिए चौबीस घंटे तीन शिफ्ट्स में एक आर्मी ऑपरेशन की तरह काम करते हुए इस हॉस्पिटल को कंप्लीट किया है।
ये हॉस्पिटल पैंतालीस हज़ार स्क्वायर फीट में बनाया गया है। इस टू स्टोरी हॉस्पिटल में करीब थाउजेंड बेड्स की फैसिलिटी है। इलाज करते समय corona virus patient to patient spread ना हो सके, इसके लिए आइसोलेशन वार्ड्स बनाए गए हैं और साथ ही तीस से ज़्यादा आई सी you units बनाए गए हैं। हॉस्पिटल कंस्ट्रक्शन करने वाले एक्सपर्ट्स ने बताया है कि इसको बनाने में प्री फैब्रिकेटेड यूनिट्स का इस्तेमाल किया गया है और इसी वजह से ये हॉस्पिटल मात्र दस दिन में बनके तैयार हो गया है। प्री फैब्रिकेटेड यूनिट्स को आप यूं समझ लीजिए जैसे बच्चों के टॉयज, जैसे कि लेगो ब्लॉक्स बने बनाए आते हैं, बस उनको असेंबल करना होता है। ऐसे ही प्री बिल्ड यूनिट्स को देश भर में इकट्ठा करके हॉस्पिटल में असेंबल किया गया है। तेईस जनवरी को पहली बार कंस्ट्रक्शन साइट से बुलडोजर्स की फोटो सोशल मीडिया पे वायरल हुई और तेईस और तीन फरवरी को ये हॉस्पिटल बनके तैयार हो गया। अब ये जान लेते हैं कि चाइना को इस हॉस्पिटल को बनाने की जरूरत क्यों पड़ी। Corona virus human to human transmit करता है। किसी भी नॉर्मल हॉस्पिटल में पेशेंट्स का इलाज करते समय बाकी मरीज तक फैलने का डर था और ये आत्मघाती साबित हो सकता है क्योंकि सभी मरीजों में इम्यूनिटी पहले से ही वीक है। इसको मद्देनजर रखते हुए चाइना को दो हॉस्पिटल्स बनाने पड़े। दूसरा रीजन ये है कि वुहान शहर के बाकी सभी हॉस्पिटल्स पूरी तरह से भरे हुए हैं। मेडिकल स्टोर्स पे दवाई और मास्क आउट ऑफ स्टॉक हो गए हैं। कुछ मरीजों को जबरन डिसअपॉइंटमेंट से वापस घर लौटना पड़ रहा है और कोरोना वायरस फैलने का बहुत बड़ा खतरा है, इसलिए भी स्पेशल हॉस्पिटल्स बनाए गए हैं। तीसरा बड़ा रीज़न ये है कि ये कोई आम बीमारी नहीं है जो कोई भी डॉक्टर ट्रीटमेंट कर सके। कोरोना वायरस से लड़ने के लिए डॉक्टर्स की वर्कफोर्स टीम बनाई गई है जो चौबीस घंटे शिफ्ट्स में काम कर रहे हैं। सभी डॉक्टर्स एक ही जगह पे इकट्ठा हो, उनमें कम्युनिकेशन बेहतर तरीके से हो सके और जब शिफ्ट्स खत्म हो तो ट्रांजिशन अच्छे से हो सके, इसलिए भी हॉस्पिटल बनाने की ज़रूरी ज़रूरत थी। और चौथा, जब इसका कोई पुख्ता इलाज मिले, जैसा कि थाईलैंड ने एच I we और फ्लू के ड्रग्स का कॉम्बिनेशन बना के एक medicine बनाई है, उसको सभी पेशेंट्स को एक ही जगह पे इकट्ठा दिया जा सके। और पांचवा, इसके इलाज के लिए स्पेशल टाइप्स के मास्क, आइस के लिए सेफ्टी गॉगल्स, मरीजों को आइसोलेशन में रखना, प्रोटेक्टिव सूट्स पहनना, इन सब का इंतजाम करना पड़ता है। तो ये सब चीज़ें एक ही जगह पे प्रोवाइड की जाएंगी तो सुविधा रहेगी। जब देश के नागरिक ही आर्मी का रोल प्ले करने लग जाते हैं और अपने से बड़ा देश को मानने लग जाते हैं तो ऐसे ही सपोर्ट सिस्टम बन के आगे आते हैं। जैसे मैंने बताया, चाइना का ये पहला एग्जाम्पल नहीं है। इससे पहले भी दुनिया में सबसे फास्ट रेलवे ट्रैक बिछाना या फिर रोड्स की कंस्ट्रक्शन करना, इस तरह मिशन मोड में काम होता है और इसी चीज़ के लिए चाइना काफ़ी सारे World रिकॉर्ड भी बना चुका है। अब समय है हम सब भारतीयों के लिए शांत होकर सोचने का। क्या भारत के पास ऐसा कोई डिजास्टर रिकवरी प्लान है जो वक्त आने पर एग्जीक्यूट कर सके?
क्या हमारे पास कोई ऐसी वर्कफोर्स तैयार है जो टाइम आने पे आर्मी का रोल प्ले कर सके? क्या हमारे पास ऐसी कोई लेटेस्ट टेक्नोलॉजी एंड टेक्निक है जो इतनी बड़ी इमारत को इतने कम समय पे तैयार करके खड़ी कर सके? क्या हमारे पॉलिटिशियंस में इतनी विल या कहें यूनिटी है जो इतने फास्ट डिसीजंस ले सके? कोई जवाब है? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में। क्योंकि ये टाइम सेंसिटिव टॉपिक है तो मेरे द्वारा दी गई कोई भी information ऑब्सोलीट हो गई है या फिर पुरानी हो गई है तो आप कमेंट करके ज़रूर अपडेट कर दें ताकि सभी तक लेटेस्ट information पहुंच सके। और दोस्तों, नीचे एक लाल रंग का बटन आपको दिख रहा होगा, आपने वो अगर नहीं दबाया तो उसको प्लीज़ जल्दी से दबा दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं लाइव आती हूँ आपको मेरी नोटिफिकेशन मिल जाए। कोरोना वायरस पे अवेयरनेस फैलाने के लिए मैंने पाँच से ज़्यादा वीडियोस बनाए हैं जिसमें मैंने कोरोना वायरस को एंड टू एंड एक्सप्लेन किया है। साथ ही मैंने दो क्वेश्चन एंड आंसर्स की वीडियो भी बनाई है जिसमें मैंने आपके द्वारा पूछे गए सभी क्वेश्चंस को आंसर किया है। उन सभी का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, आप उनको ज़रूर देख लें। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके क्वेश्चन को अगली वीडियो में ज़रूर लेने का ट्राई करूँगी। तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में, तब तक आप अपना और अपनों का ध्यान रखें, उन्हें ढेर सारा प्यार करें। Share this video if you care for human life.